कैसी तैयारी है बेटा?
बस तैयारी तो कब की हो गई माँ, बस ये एक बार रिवीजन कर रहा था।
लो, रिवीजन के साथ साथ थोड़ा नाश्ता भी कर लो, वरना तुम्हारे दोस्त आ जाएंगे और नाश्ता रह जाएगा।
हाँ माँ, खा लूँगा मैं। आपको पता है, देख लेना इस बार बोर्ड एग्जाम में मेरे 95% पक्के हैं।
<laughs> अरे वाह, इतना Confidence.
तो फिर?
क्या बातें चल रही है माँ बेटे में?
एग्जाम की तैयारी और क्या।
हो गई तैयारी बेटा?
जी पापा।
बेटे इस बार ना पूरे परिवार का ध्यान तुम्हारे ऊपर है। प्रीलिम्स में इतने परसेंटेज आए हैं तो फाइनल में एक्सपेक्टेशंस और बढ़ गए हैं।
अरे आप टेंशन मत लो, आप देखना चिराग के इस बार 95% पक्के। शाह खानदान में पहली बार किसी का बेटा डॉक्टर बनेगा। आप देख लेना, हमारा चिराग पूरे खानदान का चिराग बनेगा।
बढ़िया है। <laughs> बेटा कॉन्फिडेंट, माँ ओवर कॉन्फिडेंट। अच्छा कल पता है क्या हुआ? कल ना बॉस ने मुझे अचानक अपने कैबिन में बुला लिया और पूछने लगे, राजेश क्या प्लान है? तो मैं तो मतलब घबरा सा गया। मैंने पूछा सर क्या प्लान है, मैं समझा नहीं आप क्या कहना चाहते हैं। तो सर बोले कि बेटे को तो टॉप ही करना है, फिर आगे क्या प्लान है, ऑफिस में ही नौकरी लगवाओगे?
आपने बोला नहीं उन्हें कुछ? नौकरी पे लगवाएंगे हमारे बेटे को। आए बड़े।
अरे भाग्यवान, मैंने कह दिया सर को कि नहीं सर, बेटे के बड़े प्लान्स हैं, आगे जाकर के कोई अच्छे से कॉलेज में मेडिकल में एडमिशन लेना है। और मैंने तो ये भी कह दिया कि सर अगर फ्यूचर में कोई ज़रूरत पड़े तो आ जाइएगा मेरे बेटे के अस्पताल में, आपका फ्री में इलाज कर देगा। <laughs> अरे बेटे ये तुम्हारे लिए पेन लाया हूं, एकदम अच्छे से एग्जाम लिखना।
Thank you पापा।
नमस्ते अंकल, नमस्ते आंटी, कैसे हैं आप?
अरे बेटे आओ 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 भाई, खबर तो हमें पूछनी चाहिए। तैयारी कैसी चल रही है?
बस चल रही है अंकल।
अरे वाह,
ठीक है, तुम लोग ऊपर जाओ, पढ़ाई करो, मैं नाश्ता भिजवाती हूँ। जाओ।
चलो।
क्या भाई, तू कितना पढ़ेगा?
देख भाई, मैंने तो सब पढ़ लिया है, मेरा तो सब सेट है, तुम अपना बताओ।
हाँ भाई, तू तो सेट ही होगा ना। प्रिंसिपल ने तुम्हारा नाम असेंबली में लेके तुम्हें स्पेशल वाला ऑल the best कहा है। तुम कैसे सेट ना होगे मिस्टर फेवरेट?
देखो फेवरेट तो मैं हूं, क्या कर सकते, तुम अपना बताओ।
हमारा तो क्या है यार, हम तेरी तरह टॉपर थोड़ी ना है।
तुम जब डॉक्टर बनकर अपना हॉस्पिटल खोलोगे तो हमें भी वहाँ पर रख लेना।
डन, तुम दोनों को मैं नौकरी पे रख लूंगा।
एक काम करो, तुम बन जाना मेरे असिस्टेंट और तुम बन जाओ कंपाउंडर।
अरे इसे कंपाउंडर मत बनाना, गलत जगह सुई लगवा देगा।
<laughs> अच्छा बहुत मजाक हो गया, अभी थोड़ी पढ़ाई भी कर ले।
क्या हुआ, 95% नहीं आए? कोई बात नहीं, मेरे यहाँ जॉब कर लेना।
उसके साथ मज़ा ना आए तो मेरे पास आ जाना, खाली है।
बेटा उसमें क्या हो गया?
क्या हो गया मतलब? माँ मैं टॉप नहीं कर पाया।
बेटा 86% कोई कम नहीं होते।
आपके लिए कम नहीं होगा, मेरे लिए है। वहां पे सब लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे, हंस रहे थे मुझ पे, और वो श्रेयस मुझे कहता है कि मेरे वहां पे तुझे ऐसा असिस्टेंट रखूंगा मैं।
वो लोग तो कुछ भी बोलते हैं। देख तू उदास मत हो, खाना खा ले। ले।
खाना खा ले, खाना खा ले, नहीं खाना है मुझे खाना।
ये तुम्हारे लिए पेन लाया हूं।
शाह खानदान में पहली बार किसी का बेटा डॉक्टर बनेगा।
इस बार बोर्ड एग्जाम में मेरे 95% पक्के हैं।
हमारा चिराग पूरे खानदान का चिराग बनेगा।
बेटा कॉन्फिडेंट, माँ ओवर कॉन्फिडेंट।
हमारा तो क्या है यार, हम तेरी तरह टॉपर थोड़ी ना है।
तुम दोनों को मैं नौकरी पे रख लूंगा।
ये तुम्हारे लिए पेन लाया हूं, एकदम अच्छे से एग्जाम लिखना।
तुम जब डॉक्टर बनकर अपना हॉस्पिटल खोलोगे तो हमें भी वहाँ पर रख लेना।
और मैंने तो ये भी कह दिया कि सर अगर फ्यूचर में कोई ज़रूरत पड़े तो आ जाइएगा मेरे बेटे के अस्पताल में, आपका फ्री में इलाज कर देगा। <laughs>
शाह खानदान में पहली बार किसी का बेटा डॉक्टर बनेगा।
मेडिकल छोड़, इंजीनियरिंग भी नहीं मिलेगा।
शाह खानदान में पहली बार किसी का बेटा डॉक्टर बनेगा।
मैनेजमेंट कोटा, पेड सीट लेगा। हम तेरी तरह टॉपर थोड़ी ना है।
डन, तुम दोनों को मैं नौकरी पे रख लूंगा।
ये तुम्हारे लिए पेन लाया हूं, एकदम अच्छे से एग्जाम लिखना।
आ जाइएगा मेरे बेटे के अस्पताल में, पता भी है तुझे, 50 लाख, 70 लाख, 1 करोड़ तक लगेगा।
आपका फ्री में इलाज कर देगा।
फेलियर है
फेलियर फेलियर है तू, फेलियर।
फेलियर।
प्रिय बीना, मैं जानता हूं कि मैंने तुम्हें और अपने पूरे परिवार को शर्मिंदा किया है। समझ नहीं आता कि अपनी इस नाकामी को कैसे स्वीकार करूं, इसलिए ये दुनिया छोड़कर जा रहा हूं। हो सके तो मुझे माफ करना और हमारे चिराग का ध्यान रखना। तुम्हारा राजेश।
माँ, माँ, ये क्या है माँ? पापा ने आपको ऐसा क्यों लिखा था?
ये सब तेरे काम का नहीं है, तू छोड़ इसे।
बताओ ना माँ।
बस ये समझ कि बुरा वक्त था, कट गया।
मतलब ऐसा क्या हुआ था कि पापा को आपको ऐसा लिखना पड़ा?
स्टॉक मार्केट के गिरने से तेरे पापा को बिजनेस में काफ़ी नुकसान हुआ। हालात इतने खराब हो गए थे कि लेनदार सब घर पर पहुंच गए और तेरे पापा को धमकाने लगे। घर चलाने की चिंता, लोगों को पैसे देने की परेशानियां, समाज में शर्मिंदगी और अपनों को हताश करने का दुख, ये सब तेरे पापा सहन नहीं कर पाए। और ये सारी परेशानियों को ख़त्म करने के लिए उन्होंने अपने जीवन को ख़त्म करने का फैसला लिया।
तो फिर ये करने से उन्हें आपने रोका?
नहीं, तुम्हारे हाथ में जो किताब है, उन्होंने, गुरुजी ने, रत्न सुंदर सूरी जी महाराज ने, अगर सही वक्त पर तुम्हारे पापा के हाथ में ये किताब नहीं आई होती तो शायद तुम्हारे पापा हमारे बीच न होते और उनके लिखे खत की बात सच हो जाती।
हाँ बेटा, ये पढ़ो तो पता चलेगा कि इंसान तो चला जाता है, लेकिन पीछे छोड़ जाता है मायूसी, परिवार की मायूसी और जिंदगी भर का डर। परेशानियां खत्म नहीं होती। हाँ, इंसान जरूर खत्म हो जाता है।
खैर, ये सब छोड़ो, मुझे ये बताओ कि तुम्हें ये कहाँ से मिला और तुम क्या कर रहे थे?
मैं कुछ नहीं कर रहा था, कुछ नहीं कर रहा था मैं।
नहीं नहीं, तुम्हारी आंखें कह रही है तुम हम सबसे कुछ छिपा रहे हो। क्या बात है, बताओ मुझे।
बताने को अब रहा ही क्या है। इतने कम नंबर लेके आया हूं कि दुनिया के सामने तो क्या खुद से भी नजरें नहीं मिला सकता हूं। अपने ख़त्म होते भविष्य के साथ साथ मैं भी ख़त्म होना चाहता था और इसलिए अलमारी में जाकर रेड पॉइजन लेने गया था और वहीं इत्तेफाक से मुझे ये किताब मिली। और इत्तेफाक देखो, तभी ये बुक मेरे हाथ लगी और ये खत भी।
नहीं बेटा, कोई भी चीज इत्तेफाक से नहीं होती। कोई शक्ति है जो तुम्हें ऐसा करने से रोकना चाहती है। ये पढ़ो तो तुम्हें पता चलेगा कि देश प्रदेश में न जाने कितने लोग हर साल अपने जीवन से हताश होकर अंधकार की ओर चल पड़ते हैं। सुसाइड को अपनी परेशानियां और चिंताओं का हल मान लेते हैं। कभी समाज का डर, लोग क्या कहेंगे, तो कभी असफलता की शर्मिंदगी, मैं क्या मुंह दिखाऊंगा, कभी परिवार का प्रेशर, हमें तुमसे यह उम्मीद नहीं थी, you have failed us, तो कभी अपने ही देखे हुए सपनों का टूट जाना, you have failed yourself. मेहनत पूरी करना पर सफलता ना पाना, गिर जाना, टूट जाना, वजह कोई भी हो, इंसान का अपने आप से हताश हो जाना उसे एक ऐसे मोड़ पर लाकर खड़ा कर देता है जहां से अंत का प्रारंभ होता है। तब खुद से यह सवाल करना जरूरी होता है कि जिंदगी तू इतनी सस्ती। खुद को यह समझाना कि इसमें क्या हो गया, ये आवश्यक है। जैसे डूबते को तिनके का सहारा ही काफी है, अंधेरे को उजागर करने के लिए एक लौ, एक उम्मीद ही काफी है, वैसे ही एक हताश मन को परिवर्तित करने के लिए गुरुदेव की वाणी, ये किताब काफी है।
आप सही कह रहे थे पापा, हर चीज़ इत्तेफाक से नहीं होती। कोई शक्ति है जो मुझे और मुझ जैसे कई लोगों को ऐसा करने से रोकती है। मुझे ये बुक देने के लिए thank you पापा।
एग्जाम्स आपका संपूर्ण जीवन नहीं बल्कि जीवन का मात्र एक हिस्सा है। उसमें फेल हो जाने से या कम नंबर आने का यह मतलब नहीं कि आप जीवन में फेल हो गए हैं। कई ऐसे भी हैं जिन्होंने एग्जाम में हार कर भी जिंदगी से हार नहीं मानी। गिर जाने से इंसान की हार नहीं होती, हार तब होती है जब वो उठने से इनकार कर दे और उठने की कोशिश ही ना करे।
गुरुदेव द्वारा अन्य विषयों पर लिखी गई कई किताबों में से कुछ किताबों का वाचन करना। इन किताबों को पढ़कर आपके जीवन को एक नई दिशा मिलेगी। स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी, सुसाइड जैसे नकारात्मक विचार अगर अपने भीतर मन का ताला है तो इन किताबों में अभिव्यक्त किए गए सकारात्मक विचार उस ताले की चाबी। आओ इन किताबों को पढ़ें और साथ मिलकर आज एक वादा करें खुद से और अपनों से कि निराशा को कभी अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे, नकारात्मक विचारों को कभी जीतने नहीं देंगे और कभी हार नहीं मानेंगे।